जय श्री कृष्ण दोस्तों, welcome back to my channel. जल्दी ही Janmashtami आने वाली है और हम सभी जानते हैं बाल गोपाल को माखन कितना पसंद है, लेकिन माखन के साथ साथ लड्डू गोपाल को panjiri का भी भोग लगाया जाता है। तो आज मैं आपके साथ panjiri की ही recipe शेयर करने वाली हूँ, तो आइए शुरू करते हैं। Panjiri बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी के जितना खड़ा dhaniya लिया है। अब dhaniya को हमें लो फ्लेम पर हल्की खुशबू आने तक सेक लेना है। Dhaniya को लगातार चलाते रहना है ताकि वह हर तरफ से अच्छे से सिक जाए। Dhaniya का कलर चेंज होने लगा है और इसकी खुशबू भी आने लगी है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और dhaniya को एक बोल में निकाल लेंगे ताकि वह ठंडा हो जाए। अब उसी कढ़ाई में मैंने आधा चम्मच के जितना घी ले लिया है। 10 से 15 कटे हुए बादाम ले लिए हैं। अब बादाम को हमें लो फ्लेम पर कलर चेंज होने तक भूनना है। बादाम का कलर अब चेंज होने लगा है। अब हम इसी स्टेज पर गैस को बंद कर देंगे और बादाम को एक बोल में अलग निकाल कर रख देंगे। उसी कढ़ाई में अब आधे चम्मच के जितना घी और ले लेंगे। कटे हुए 10 से 15 काजू, इसे भी हमें लो फ्लेम पर हल्का कलर चेंज होने तक सेक लेना है। काजू अब अच्छे से सीक चुके हैं। अब हम इसे भी एक बोल में निकाल कर अलग रख देंगे। फिर से आधा चम्मच के जितना घी और ले लेंगे। एक कटोरी के जितने मखाने, मखानों को भी मैंने पहले से कट करके रखा है। इन्हें भी लो फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक हमें सेक लेना है। मखाने आसानी से टूट रहे हैं और अच्छे क्रिस्पी भी हो गए हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और मखानों को भी एक बोल में निकाल लेंगे। थोड़ा सा घी और ले लेंगे। इसी में एक कटोरी के जितना कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल ले लेंगे और इसे भी धीमी आंच पर हल्का कलर चेंज होने तक हम भून लेंगे। और हाँ दोस्तों, आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दे। सूखे नारियल का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और कटोरी में इसे भी अलग निकाल लेंगे।
Panjiri की सारी सामग्री तैयार है। अब panjiri बनाने के लिए एक मिक्सर जार में हमने जो dhaniya भुना था वो डाल लेंगे। इसी के साथ हमें आधा कटोरी के जितना चीनी लेनी है। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब हमें इन दोनों को ग्राइंड कर लेना है और एकदम बारीक पीस लेना है। Dhaniya और शक्कर अच्छे से पीस चुके हैं। अब हम इसे एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पे अब लगभग सात से आठ चम्मच के जितना घी लिया है। अब पहले मैं इसमें केवल तीन बड़े चम्मच के जितना ही घी डाल रही हूँ। सारा घी एक साथ नहीं डालना है। घी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें तीन चम्मच घी और डाल रही हूँ। घी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Panjiri का कलर ना इस तरह से गहरा हो जाए ना, उतना ही घी हमें डालना है। अब जो बचा हुआ घी है वो मैं अब नहीं डाल रही हूँ। एक छोटे चम्मच के जितना इलायची पाउडर डाल देंगे। हमने जो कोकोनट भुना था वो डाल देंगे। भुने हुए मखाने, भुनी हुई बादाम, भुने हुए काजू। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Janmashtami bhog के लिए panjiri तैयार है। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो कमेंट में जय श्री krishna लिखकर ज़रूर भेज दीजिएगा। और हमारे माखन चोर के लिए एक लाइक तो बनता ही है, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए राधे राधे। और हाँ, don't forget to like, share and subscribe.